गुरूर ब्रम्हा गुरूर विश्नु गुरूर देवो महेश्वरा गुरू साक्षात्पर ब्रम्हा तस्मेश्री गुरुवे नमहा घर्षिष्न, हरे खिर्षिष्न, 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 हरे खिष्ण के चाहिचे, अरे राम हरे राम, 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 आरे अरे क्रेष्णा अरे क्रेष्णा ओम भूर्भु वस्वाह तच्सवितुर्वरेञ्यं भर्गो देवस्य धीमही धियो यो नह प्रचो दयात गुरुर ब्रह्म्हा गुरुर विश्वु गुरु देवो महेश्वरा गुरु साक्षात परब्रम्ह तस्मेश्री गुरु वे नमहा ओम नमशिवाया राम हरे राम राम हरे राम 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 हरे हरे क्रिष्ण हरे क्रिष्ण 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 योगी मीर ध्यान गम्यम् वंदे विष्णु भवबैवरं सर्वलोके गनावं योम् ब्रम्हा वरुनेंडरुद्रमरुत सुनवंति दिर्वे सवे वेदेयो सांगपद क्रमों पनिसदे गायंतियं सामः ध्यानावस्थीततत्गते नमनका पशंतियं योगीनों यशान्तं विदूशुरातु ब्रनाः देवायकस्के नमनाः देवायकस्मे नमन हो, हो, हो अरे नाम संकेतन कुछ में तो के लिया अरे रामा अरे रामा राम रामा अरे रामा अरे रामा Hare Krishna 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 Hare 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 Rama आपार्ष्णाव और हजो इन डोगेwall देशने जोगें करण डोटे केक सनसेट आप। अरे रामा, अरे रामा, रामा, अरे अरे Hare Krishna, Hare Krishna, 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 Hare, Hare Hare Rama, Hare Rama, Hare Hare हरी नाम संकिर्टन स्रद्दा और भाव से हरी नाम स्राम हावा हरे नाम स्राम हावा हरे नाम स्राम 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 हरे नाम स् Hare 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 Krishna Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama Rama Hare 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 Krishna Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 अरे क्रिष्णा, अरे क्रिष्णा, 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 क्रिष बहुत खुले भाव से स्वध्धा और विश्वास के साथ Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna मा नर्मदा के पावन तटपर हरिनाम संकिलतन बगवन नाम संकिलतन बड़े स्वध्धा विश्वास अरे खिश्णा, अरे खिश्णा, खिश्णा, अरे रामा, अरे रामा, अरे खिश्णा, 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 अरे भरो से राम के निर्भाइगों के सोए अन होनी होए नहीं होनी हो सो हरे रामा, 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 हरे राम अरे रामा, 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 अर ओव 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 चाट जो माता है ज्यादा बोले उनको जिनके पास प्रवेश्च वह विल्ले है स्वहिंसे बगत महिं माता उठा कर पिछे बेटा देए ज्यान रखे जो बोले उसको उठा कर पिछे बेटा देए परम पिता परमात्मा के आसिम कृपासे मान अर्मदा के पावन तठपर अर्चनिय वंदनिय रात समरनिय परम पुज्यस्त देवापुजी उनके जनम दिवस के उपलक्ष में है आप और हम सब मिलकर पाँच छे दिन भगवत चिंतन हरी नाम इसका संकल्प हम सब में लिया है निष्टा के साथ जो सतकर्म किया जाता है उसे अनुष्ठान कहते है एक अही ब्रत एक ब्रत नेमा मन क्रम बचन रामयन में तो पतीपद प्रेमा सती के लिए बताया है लेकिन प्रभुपद प्रेमा भक्त के लिए आ जाएगा मन क्रम बचन गुरुपद सेवा प्रभुपद सेवा नारी यो सती होतो पतीपद प्रेमा इसलिए एक निष्ट भाव से एक निष्ट भाव से जैसे माता शबरी ने एक निष्ट भाव से सारा जीवन भर एक ही प्रकार से एक ही धर्म एक ब्रत नेमा बस गुरु ने जो आदेश दिया था शबरी परम तपश्विनी बिलनी परम तपश्विनी शबरी जांको नाम मुनी मतंग कहकर गए तो ही मिलेंगे राम गुरु ने जो शब्द दे दिया शबरी बेटा तुझे राम मिलेंगे एक बार उन्होंने रदे में धर्ण कर दिया एक अही ब्रत गुरू ने कहा है मुझे राम मिलेंगे निश्चित मिलेंगे कोई संसय नहीं एक अही धर्म एक ब्रत राम को मिलना है मिलना है मिलना है एक अही ब्रत एक अही धर्म एक अही ब्रत एक अही नियम क्या नियम चा बस सुबह से शाम तक जब तक आँखों में नींद न आए तब तक प्रभु का रास्ता देखना प्रभु की बाट निहारना बस कब आएंगे कब आएंगे कब आएंगे पूरी तर सजग रहना सावधान रहना तत्परता से ऐसा नहीं कि जब आएंगे तब मैं विवस्था कर लूँगी बिल्कुल नहीं पता नहीं कौन से शण में आजाए इसलिए सदा सावधान इसी तरह अनेक हमारे महापुरुषोने संतोने महिला संत हो पुरुष्यंत हो मीरा जैसे तुलसी कबीर गुर्णानक देवची महराज भगवान महाविर जैसे परम तपश्वी भगवान गुद्ध जैसे एक अही धर्म एक ब्रत नेमा मन क्रम बचन इष्ट पद प्रेमा जो भी जिसका इष्ट एक बार बना लिया बना लिया निष्टा के साथ जो नियम का पालन किया जाता है निष्टा से आप अभी पांच दिन के सिबिर में ये आपका अनुष्ठान है अनुष्ठान में ऐसे नियम होते हैं जिसे आप कर रहे हो आपको पता ने कि ये नियम के अंतरगत है भूमी के उपर सोना सात्विक आहार करना घर बोजन करते होंगे आप लोग कांदा लसून मसाला नाना प्रकार करना अब यहां तो जो मिले वो खाना बड़े हो यह चले ही नहीं कोई कांदा नहीं कोई लसून नहीं कोई तामस तो चलेगा नहीं सात्विक आहार करना भूमी पर सयन करना आपको तो पलंग मिल जावे तो आप बहुत खुश हो जाओ आपको थोड़े मालूम है कि जमिन पर सोना भी एक नियम है यह भी नियम है अनुष्ठान के नियम है भूमी पर सयन करना सात्विक भोजन करना ब्रह्म मूर्त में जग जाना नर्मा नर्मदा गंगा यमना जैसे पवित्र महा नदियों का देव नदियों का असनान करना ये सारे अनुस्टान के अंतरगत है अंजाने में किये जा रहे है इतना हमको नहीं समझत है ठंडे पानी से नाना भी नियम के अंतरगत आ गया गरम पानी से अस्तान करना विलासिता के अंतरगत आ जाता है ये आप जो अनुस्टान कर रहे हैं वो बता रहा है कलत न कलत जाने में अन जाने में वो हो रहा है आप अनुस्टान कर रहे हैं सुभा से ध्यान में बैठना एक ता पिर सेवा करना निशित समय पर निशित समय पर भोजन और निशित समय पर सत्संघ करना निश्शित समय पर सोचाना जग जाना ये अनुस्टान है नाना प्रकार के अनुस्टानों के अलग-अलग विदी होती है ये भी अनुस्टान के अंतरकत है इसलिए पुन्य पुन्ज बिनू मिलईन संता अब मोई भावरो सहंग मनता बिन हरी क्रपा मिले नहीं संता हरी क्रपा के बिना संतों का सानित दिन ही मिले आकर गुजर जावे, चले जावे मैं गया था, मैंने दर्शन किया पांच मिनिट बैठा दूद चाय परसाद लिया और चला गया ये तो दर्शन हुआ, पर्शन नहीं हुआ हर एक चीज में दो बाते जॉइंट किया है हर एक चीज में दर्शन हुआ, पर्शन नहीं हुआ पर्शन तो सब्दों का वेवार हूँ इसलिए दर्श परस मुख मंजन पाना उसके बाद क्या होगा? कटे पाप कहे बैद पुराना उसके बाद पाप कटेंगे पाप कटेंगे माने दोश दूर होंगे बिना पाप कटे तो भगवत कारियों में प्रवेश नहीं मिलता दोश दूर होंगे कटे पाप कहे बैद पुराना और दोश दूर होते ही सुख की प्राप्ती होगी सुख तीन प्रकार के दैहिक दैविक भावतिक तापा ये दुख दिन तीन प्रकार है दुख तीनों के अफ़ोजित करो तो तीन सुख दैहिक सुख है दैविक सुख है भावतिक सुख है कहा है न राम राज मह कचुनई ब्यापा बोले ऐसा भगवान का शासन काल था उसमें तीनों प्रकार के शूल है ये तीनों प्रकार की पीडाएं है तीन प्रकार की दुख की ववस्ताएं है दुख का योजन तीन प्रकार दैविक भावतिक चारिरी कलेश भी न हो मानसिक कलेश भी न हो आर्थिक कलेश भी न हो ऐसा इसलिए बहुत अग्भूत है और अनुष्टान निष्टा से जो किया जाता है वो अनुष्टान है और उसके अंतरगत हम मेरे भाशा में मैं बोलता हूँ वेडा वाकडा वेडा वाकडा माने तूटा फूटा तिर्चा बांका ते सब क्या भगवत चिंतन भगवत गुणानुवाद फोई नहीं कर सकता सेश महेश गणेश दिनेश सब रटे कोई पार्न पावे परन्तू आया आयना की सब कहते तो एकि कोई वर्णन नहीं कर सकता फिर भी यद्यपी कहे बिनु रहान कोई साब को मालूम है कि कोई वर्णन नहीं कर सकता है भगवत गुन का लेकिन कहे बिना कोई रहान और इतना विराध है अध्यात्म कोई दोशार ओपन नहीं कर सकते क्यों? इसका मतलब यह है हमारी भावना का सवाल है हम इश्वर से हम उस परम सत्य से किसी भी प्रकार से रिस्ता जोड सकते कोई हमें उसमें विरोध नहीं कर सकते तुमेव माताच पिता तुमेव ठीक है किसी को लगा कि मेरे माता पिता है फरमात्मा ठीक है कोई मनाई नहीं दूसरे शब्द में कहा तुमेव बंदूच सका तुमेव अच्छी बात है आपको भाई के रूप में भगवान चाहिए बंदो के रूप में बंदो के रूप में कुछ हरकत नहीं है किसी ने कहा सखात हुमें एक शब्द में गा सखा मित्र एक हमारे सनावत का चोटा सा बालक है जो बारा चोदा तेरा साल काँ गजशाफ सुत्रा प्यार तो आता है तो मैं कभी चला जाता हूँ पिर रोज करता है आप चले जाते हों बापू जी बताते भी नहीं हो और हम जब आते हैं तो अब बता चलता है अब गए कितने दिनों से मिले ही नहीं है तीन मेने हो गए तो गुस्से में कहता है तो हम कहते है कि बेटा फिर तुमने जो है न वोसिस नहीं कि पुर्शार्त नहीं कि हम क्या करें पूछना चाहिए फौन पान से ये करना है नहीं तो नहीं तो तीन चार दिन पहले आया तो बापुजी अभी आप कब तक रहोगे क्या में वोला भी हमाएं तो मैं है न देखो अमुक तारिक को आउंगा उसके बाद जो है तीन जीन बाद अमुक तारिक को आउंगा मैं खबढ़िया मैं वोले आप क्या मानते हो मुझे गोले मैं जो है न आपको मित्र मानतूं गरवडिया चलो मित्र चलेंगे चलो हम मित्र मित्र चलेंगे नीचे काम चल रहा है वो देखेंगे क्या हरकत है भावना का सवाल है ये जगत बहुत नाजुक है अध्यात्मिक जगत बहुत नाजुक है तोमेव माताच पिता तोमेव तोमेव बंदू तो सका तोमेव फिर और बाद में तोमेव विद्या द्रविनम तोमेव विद्या देने वाला दाता तू अब उची बात चली गई और फिर तो इतनी उची गई तोमेव सर्वं ममदेव मात तात बंधू पिता सब तु ही तु है मेरा इसलिए भावे सो थे सबाओ लेकिन एक निष्टा हो जानी चाहिए इसलिए अनुस्तान है ये साधना सिबीर किसी को लगे कि कौन सी साधना होती है वहाँ जिसका नाम साधना सिबीर है हम कहेंगे कि देखो हमारे प्रेमी जो है सुबह से उटते माराज कोई चार बजे से कोई पाँच बजे उटते तो फटाफट तयारी करें चे बजे पहले ही सुबह वहाँ से उपर से देख रहा था कुछ माताएं तो साधे पाँच बजे ही जो शुरो गई बैटना इधर ये साधना है इसी का नाम साधना है समय से उठे समय से स्नान ध्यान करे समय सारी ये करें साधना वह ऐसा का ऐसा ही रूटीन हमारे जीवन में अगर घर पर शुरो हो जावे तो समझो सिभीर सफल हो गए आपका ऐसा ही रूटीन गर पर शुरो हो जाए बस चेंज इतना आएगा कि यहां सुबे जो एक गंटा ध्यान होता है उसमें तो कोई चेंज की जरुवत नहीं है साध बजे तक तो आप कहीं जाते नहीं है तेसे साथ ठंडी में गर्मी में पास से छे दुपेर वाला जो है बस वो ही चेंज होगा फरक होगा दुपेर बारा से तीन आप सत्संग नहीं करें उसमें संसार के साथ सत्संग करें उसका कारिय करें और क्या है शाम में संध्या की बेला में फिर एक गंता जो भगवत चिंतन करे नियमीत भोजन करे नियमीत ये सारा अगुना वो सकता है शुरू करे पुक हम इसलिए श्रीमद भगवत गीता जी के दूसरे अध्याय के एक सट्वे श्रोक में भगवान के ते बहुत अच्छा थाए तानी सर्वानी सयम्या योग्त आसित मत्पर साथ साथ बोले तानी सर्वानी सयम्या योग्त आसित मत्पर वसेहियसेंद्रियाणी तस्यप्रज्याप्रतिस्टिता प्रसादे सर्वदुखानां प्रसादे सर्वदुखानां हानिय अशो पजायते प्रसन्न चेत सोयाशू प्रसन्न चेत सोयाशू बुद्धी पयवतिस्टते बुद्धी पयवतिस्टते भगवान अम को योग सिखा रहे हैं अर्जुन को निमित बनायाएं काया हमसा संसार कोई होगस संपूर्ण इंद्रियों को वस्मे करके समाहित चित हुआ मेरे परायन होकर द्यान में बेठे संपूर्ण इंद्रियों को वस्मे करके सुबह द्यान के समय में ये चर्चा चली योगत चित्वरत्ति निरोधा हमारी बहु आयामी बुर्धी हमारी अनंत वरत्तियां चित्व की जो बिखर गई है और जिसके कारण हम परेशान होते है चित्वरत्ति उन सब को इकठा करके क्रामयन में सिंपल शब्दों में कहा है सिंपल शब्दों में सब तरब से अपनी ममता को हटा कर मेरे चरण कमल में फिक्स कर दे है सब हिंद्रियों को वस्मे करके समाहित चित्त हुआ समाहित चित्त हुआ सारी विरत्तियों को इकठी करके चित मुझ में समाहित करे और मेरे परायन होकर देखर सुबह आया था थोड़ा सा अनंत नाम है ब्रह्म के ब्रह्म के नामों का वारा पार नहीं है अनंत नाम है ब्रह्म के जाका वारन पार मन माने सो लीजिये कहे कबीर विचार अनंत नाम है और दूसरी दर तरफ आता है कि अनामी है परमात्मा का कोई नाम ही नहीं फिर अब कैसे करे हम बस हम वैसे ही करे जो भी नाम हम लेते है उसके पीछे भगवत भाव हो ये जो मैं नाम ले रहा हूँ ये भगवान का नाम है तो भगवान का नाम हो गए ये मैं जो नाम ले रहा हूँ अमुक का नाम है, तो फिर भगवान का नहीं हुआ, अमुक का हो गया, भगवान का नाम है, भगवत बुद्धी, हम जो कारिय कर रहे हैं, जो कर्तव्य कर्म है, शास्त्रों ने जो नियुक्त कर्म बताए है संसार, कर्तव्य कर्म में अगर भाव बदल जावे, कि ये जो मैं रोटियां बना रहा हूँ, आश्रम में मैं सेवा कर रहा हूँ, भगवत भक्तों की, तो भक्ती हो गई, मैं रोटियां बना रहा हूँ, क्यों, मैं ज़र दो सो रूपे रोज है, सो रूपे रोज से रोटी बनाने का, भक्ती नहीं होई, काम हो गया, क्योंकि उ इसलिए ए अरजुन संपुर्ण इंद्रियों को वस्त में करके समाहित चित्वा मेरे पराइन पराइन होकर ध्यान में बैठे कुछ समय तुम मेरा होकर ध्यान में बैठे क्योंकि जिस पुरुसकिंद्रिया वस्त में होती है उसी की बुद्दीस थीर हो जाती बहुत उल्टा सिस्टम हो रहा है समझ और ना समझ सारे संसार के लोग सुख ही खोज रहे नाना प्रकार से सुख चाहिए, शान्ती चाहिए सुख तो मिलता है बस और लुप तो हो जाता कैसा सुख चाहिए? शास्वत सुख चाहिए मिले फिर जाए नहीं अटल शान्ती चाहिए, अमर शान्ती चाहिए मिले फिर मिटे नहीं तो उसके लिए तो क्या करना पड़े? त्यागात शान्ती निरंतर त्याग करना पड़े और त्याग के बारे में भी सुख थोड़ा सा विशे आया था क्या त्यागे? भगवान ने लक्षमन जी को इशारा करती वे कहा उस्री लक्षमन जी ने पूछा था कि माया माया जो सब कहते क्या चीज है हो? गोनन का माया? गोचर जहां लगी मन जाई तेसर माया जानो भाई जहां तक मन की दोड़ है ए लक्षमन वहां तक माया का पसा रहा है क्या बता है आपको फिर अब हम त्यागे कैसा हम बस जहां है जिस तिती में है त्याग देवे मस्तिक में विचार बन कर जो माया बैठी है अनेक वुलजनों के रूप में जो एक जग हमारी चित्वरत्य फिक्स कर दे सब में एक ही चुपा है उसको समझने की कोशिश कर एक रंग मंच के उपर एक कलाकार अजीब सा रूप बना कर नाटक कर रहा है हम परेशान तबी तक है जब तक उसकी वास्तविता न समझे यह है कोन आखिर में वो दीख तो रहा है कि बड़ा राजा है नाटक में दीरे से जाकर पूछे कि किसका लड़का है कोन है डाइरेक्टर को पूछे डाइरेक्टर ने कह दिया अमुक अमुक है न उसका बेटा है 200 रूपे रोज से खाम करते बड़ा अच्छा खाम करते है फ्रेस हो गया है अरे वाँ बड़ा अच्छा खाम करते है इसलिए संसार रूपी माया माया माने भ्रह्म या कोई थोस्ची चोड़िये माया भ्रह्म बस भ्रह्म है कोई कोच के बतावे कि ये मया है, ये लायागा, रख दिया आपके सामने, इसका ना मया है, ब्रह्म है ओतो, चाव है, ब्रह्म, इसलिए, ब्रह्म मिट जाएगा, इश्वर चिंतन से, उसी की बुद्धिस्तीर होती है इसा भगवान में का जिसकी इंद्रियां वस में होती है उसकी बुद्धिस्तीर होती है विशियों का चिंतन करने वाली वाले पुरुस की उन विशियों में आसकती हो जाती है बहुत अच्छा का द्यायन तो विश्यान पुन्स संगस्ते शुप जाये तई विशेयों का चिंतन करने बाला विशई हो जाएगा उसमें आसक्त हो जाएगा विश्यों का चिंतन करने से और कामना उत्पन्न होगी और कामना में विग्न पढ़ने से क्रोध उत्पन्न होगा क्रोध से अतिन्त मूड भाव उत्पन होगा क्रोध से ज्ञान नस्ट हो जाता है तो पिर ज्ञान नहीं रहता है विक्ति अपने स्थर से नीचे आ जाता है और फिर उससे स्मुरुती में ब्रह्म हो जाता है ब्रह्म हो जाता है तरे क्या न करे कुछ सूचता नहीं है उसके बाद बनुष्य अपनी स्तिती से गिर जाता परन्तु अपने अधीन कियों अंतकर्ण वाला सादक अपने वश में क्यों ही राग द्वेश से रहीत इंद्रियों द्वारा राग और द्वेश से रहीत जिनकी इंद्रियां हो गई है अपने वश में अपना अंतकर्ण हो गया है विश्यों में विच्रण करता हुआ अंतकर्ण की प्रसनता को प्राप्त होता है रहता है माया के अंतरगती लेकिन माया को अच्छी तरह जानने से उसको कोई फरक नहीं बढ़ता है मैंने कहा था कि हमारे गाओं में बुढ़े बुढ़े लोग मजाक किया करते थे अभी अभी वो लोग शान्त हुए है ब्रमलीन हो गए मर गए तो गहते हैं कि बापुजी एक समय आई साथा ये आदमी इतना सीदा है तो पिच्चर टाकी में कोई ले गए इनको और पिच्चर देखने के लिए बिठा दिये टाकी में सारा अंधरा हो गया और पिच्चर शुरो हो गया रसमें बहुत बड़ा शेर आया तो वूटकर भागा रहे मर जाएंगे करके यह तो अंग पर ही आ जाएगे दूसरे ने पकड़के बिठाया कि बैठ अन्नाडी कहीं का अरे वो पर्दे पर चित्र है वो कोई शेहर दोड़ी आया अब क्या करें विचारा कभी देखा ही नहीं जब पता चल जाएगे कि यह पर्दे के उपर चित्र काम कर रहा है इसका कोई कुछ है ही नहीं तो फिर जो चोटा बच्चा भी कुछी से देखे कोई चिन्ता ही नहीं लेकिन जब तक अग्यान में है तो फिर वो ही हालत होए कि उटकर भागे शेहरा गया इस थरह ब्राह्म लाँ और साब कुछ होने के बाद हमने 64 वाशलोक साथ में लिया है प्रसादे सर्व दुखा नाम आनिरशो पजायते प्रसन्न चेत सो या सु बुद्धी परिवर्तिष्ट ते अंतकर्ण की प्रसन्नता होने पर इसके संपुर्ण दुखों का अभाव हो जाता है देखो यहां के यहीं सेटिंग है, अन्त करण की प्रसनता होने पर, कब प्रसनता हो गई? बुद्धी, राग, द्वेश से, मुक्त हो गई? नाना प्रकार के विचारों को इकठा करके काट के सुक्ष्म बुद्धी के द्वारा अकारण विचारों को वेश्टेज को छोड़के एक तोस निर्ने पर आजावे कि सब संसार का आधार प्रमात्मा है उसके बाद शुरू स्री गीता जी और रामचरित्नमानस के माध्यम से अपन कभी भी तोड़ा सा विच्चिंतन लेते हैं उसी में पुना इसी या को जो लागू पड़े इसी चोपाईयों के द्वारा रिशी सरभंग जी एक समवाद है तो सरभंग जी इसी के समात के अंतरगत बहुत सुन्दर है चोपाई का आश्या है लेंगे दोशलोग और कुछ चोपाईयां उस पर चिंतन करेंगे चित्वत पंत रहे ओ दिन रादे अब प्रभुदे की जुडामनी चाती चित्वत पंत रहे ओ दिन रादे अब प्रभुदे की जुडामनी चाती अब प्रभुदे की जुडामनी चाती नात सकल सादन में ही ना नात सकल सादन में ही ना की नी क्रपा जानी जन दिना की नी क्रपा जानी जन दिना सोकचु देवन मोही निहारो सोकचु देवन मोही निहारो निजपन राखेगो जनमन चोरा आजन दिना दिना राखेगो जनमन चोरा सब लगी रहन दीना इने जना आजी जब लग मिला तुमागी तनु त्यागी जब लग मिला तुमागी तनु चागी जोगा जाग्या जापता परवरत दीना प्रभु कह देई बगती बर दीना यही बीदि सर रचि मुनी सर भंगा यही बीदि सर रचि मुनी सर भंगा बैठे रदाय चाडी सबसंगा यही बीदि सर रचि मुनी सर भंगा जीत वात पंगा रहे हो दिन आए बहुत सुंदर बात कही बात मुनी सर भंग अरण्य कांड के अंतरगत भगवान जब से 14 वर्स के लिए बनवे गए है बनवे प्रवेश किये है प्रवेश के बाद जब रिशी मुनियों के समुहा में पहुँचे निशाचर लोग राक्षस लोग इतना अत्याचार किया करते थे आया है कथा में रिशीयों को मार मार के संतों को जो प्रमार्थ के लिए प्रमार्थ में जीवन जीने के लिए बनवे साधना किया करते थे उनको मार कर खा करके उनकी हड्डियों का देर लगा कर लखा हड्डियों का देर जब भगवान गए रिशीयों ने प्रार्थना की संतों ने प्रभू हमारी निश्चल भाव से हमें हमारा जप अनुष्टान यज्य अवन नए नए अविस्कार साधन आत्म कल्यान के साधन जग कल्यान की ये करने ही नहीं देते वीच में विग्न करते दिश्टप करते क्या बताये ये देखो ये सब कि अधियों का डेर लगा रख़ा है कि किसी को ऐसा लगे एक तरब तो कहते हैं कि भगवान की परतिज्याय नमे भक्त प्रणश्यति मैं अपने भक्तों का नास नहीं होने लेता, फिर ये लोगों को मार मार के अधियों का डेर, ऐसा विश्यम लगता है ने तोड़ाओं सिंपल कथा तो हमारे पुरे देश की लोगों को मालुम रहता है इसमें बड़ा अच्छा रहाश्य होता है हमारे मापुरस परनन करते है एक तरप तो नमे भक्तत प्रनश्रती मैं अपने भक्तों का पतन नहीं होने देता मेरी पर दिज्या है रियां पर आया है कि देर लगाए हट्टियों का अनेक कारण होते हैं लेकिन चुपाई में एक इशारा दिया है उन्हीं लोगों को खाया गया रुम मारे गई जो असावध थे और चरित्र से थोड़े गिरे हुए थे आया है लामाई जो अपने अटन निष्टा के उपर पूरी तरस सक्सेस नहीं थे थोड़े से उनको ऐसा आया है नहीं तो फिर धेर ये तूर जाएगा सिंपल इससे सोचा जाए कि भगवान ने तो कहा है कि मैं मेरे भक्त का नास नहीं होने ये ऐसा कैसे हुआ ठीक है भगवान के भक्तु का तो नास होता ही नहीं शरीर चूट गया तो उसमें कोई बात नहीं है उना भक्त बीज पल्टे नहीं जग बित जाए अनंत नीच उच गर जन्म ले पर रहे संत के संत भक्त बीज पल्टे नहीं जग बित जाए अनंत इसलिए तो भक्ति पर इतना बल दिया गया है अध्यात्म पर इतना बल दिया गया है दीसेते नासे संसार में जो जो दिखाई देगा एक दिन सब का नास होगा परन्तु मेरी भक्ति का नास नहीं होगा आत्मा के साथ पुष्पकी सुगंद की तर संस्कार बनके मेरी भक्ती जाएगी और आने वाले शरीर में जिसमें भी उ कर्मनुस्वार प्रवेश करेगा वहाँ पर पुना उन संस्कारों के बल से आगे की गती करेगा और एक दिन मुझे प्राप्त होगा पक्की बात है चास्रसंवत बात भगवान ने वहाँ पर वो डड़ियों का देर देखकर प्रतिज्या की गोजा उठाए पनकीन निशाचर बहीन करऊ मही गोजा उठाए पनकीन प्रतिज्या ली कि मैं प्रतिज्या करता हूँ दशरत नंदन राम प्रतिज्या करता है अब मैं इस प्रत्वी को निशाचरों से विहीन कर दूँगा आसुरों से मुक्त कर दूँगा इसको हम अगर गहरे अर्द्यात्म में लेवे स्रिमत भगवद गीता जी के इशारे से जिन में दईवी गुनों का विकास होने लगता है जो सत्य के पक्ष में जीने लगते है भले ही आज तक वाल्या कोड़ी असत्य के पक्ष में रहे लेकिन गुरू मिलने के बाद स्री नारत जी के मिलने के बाद अब सत्य के पक्ष में हो गए और सत्य के पक्ष में माने परमात्मा की शरण हो गए और परमात्मा की शरण में होते ही पिर जिम्मेवारियां परमात्मा की क्योंकि पक्ष बदल दिया है सत्य के पक्ष में हम सभी के बीच भी बीतर दोनों पक्ष है किसी को लगे कि राक्सस वहीन प्रुत्वी कर दी अब तो दुनिया में असुर है ही नहीं क्योंकि लोगों के इसी दारना चित्र भी देखे है और वो जो है टीवीओं के द्वारा, सिरियों लोगों के द्वारा भी देखते है कि बड़े बड़े दांत होते है कभी-कभी सींग भी होते है राक्ससों के ऐसे भेंकर वीचित्र होते तो सिंपल दिमाग से सोचे तो ऐसा लगे कि अब तो दुनिया में कहीं राक्सस है ही नहीं कतम हो गए वह ऐसा नहीं था होगा उस समय में उनक खफेश ऐसा इसी बात नहीं है परंतू दैवी संपदा आसुरी संपदा सब के भीतर है कौन किसका विकास कर रहा है वो नाम हो उसका हो जाएगा उधारन अर्थ रावन, कुम्बकरन, विविशन ये सारा जो गुरूप है परिवार है रावन को निशाचर कहा है, राक्षस कहा है, आसुर कहा है कैसे आसुर हुआ मोनी पुलश्य कर नाती, वो तो ब्राम्मन है पुलश्य मोनी और इधर राक्षस कहा से आगए ये सारा चेंज हो गया जीच आसूरी वृत्तियों का विकास करने के कारण वह परिवार आसूर में बदल गया एक विक्ति निकला विवीशन विवीशन को आप आसूर नहीं कह सकते जबकि परिचय देने के समय विवीशन महाराज ने कहा जरूर कि मैं तामस देह कच्छु भजनन होई आसूरी शरीर है मेरा इसलिए भजन नहीं होता है परन्तु आप और हम विवीशन महाराज को राक्षस नहीं कह सकते क्योंकि आसूरी गुणों का विकास ही नहीं अंदर देवी गुणों का विकास है वो तो संत है इस तरह भगवान ने प्रतिज्या किया निसीचर विहीन करहूं मही बोजा उठाए पन कीन निसीचरों से विहीन कर दूँगा योग का गहरा अनुभव कहता है योग मार्ग का कि जिस समय सादक के भीतर सुशुप्त वही मुलाधार की शक्ती जागरत होती है उस समय जनम जनमांतर के संसकारों को बसमी भूत करते हुए जलाते हुए सादक में फ्रतक्ष उसका अनुभव होगा जब उसका अनुभव होगा शक्ती की जागरती में लगेगा कि कुछ हो रहा है शरीर में कुछ गटना गट रही सपाई हो रही क्या करेगा जनम जनमांतर के संसकारों को जबाए राजस्तानी बाशा में किसी हमारे संत ने कहा बहुत अच्छा का बोलू राजस्तानी बाणी थोड़ा सरपनी इस सब्सक्राइब मेरा विश्य ध्यान मेरा अध्यात्म है क्योंकि इसादना से भी रहे इसी बाते कर आपने अपने मारले सरपनी जगाले तारो भवरा हरीरस पीवे जारो खाई करसी जम्भवा हो जी हरीरस पीवे जारो काई करसी जम्भवा ओ जी क्या बताओं आपको जैसे मैंने का आँ शरीर में सारी सुईद आ है जो जगाव के वो पॉइंट जो बढ़ने वे इससी प्सक्राइब बटन अन करोगे वो लग जाएगा वो गतिविदी शुरू होगे मैं आपको ऐसी कड़वी बात कह दूंगे आप सब को क्रोध आ जाएगा गुस्सा महराज होकर ऐसी बात करते हैं छोड़ देओ मुझे दो दो बात करना अब भी ओ सकता है अब भी ओ सकता है एक सिरिल केस में आया था एक महला उसकी बहु को बहुत परिशान करती है उसको देश निकाला दे देती है उसका पती विदेश में जो है नौकरी करता है और महला बिचारी दरदर भटकने लगती है बहुत सजन सयानी थी उसकी सास बहुत उसको मैं सौट कटने कह रहा हूँ परेशान करती है चोट इसी गुडिया एक बच्ची उसके गोद में रहती है दरदर भटकती है दीरे दीरे बच्ची बड़ी हो जाती है उसको लिखा पड़ा कर वो थोड़े स्ठीक करती है बच्ची को इंट्रेस होता है कि मैं बहुत सारी विध्या आसिल करूँ तो कराटे में कोर्स में जाती है कराटा सीखने के लिए और कराटे का कोर्स सीखने के बहुत पहलवान हो जाती है वो बच्ची जो है और बस एक दिन कोई कह देता है कि क्या बताए बेटा गुडिया तेरे मा की जिसमें हालत की है तुझे पता नहीं तेरे मा बहुत बड़े परिवार मेरी माँ बहुत बड़े परिवले हाँ कौन परिवाँ तो वो इशारा कर देता है कि वो जो बंगला बना है बिल्डिंग जो वो जो वो सारा तुम्हारा है वो तेरे पिता का गर है रहे था तेरी दादी इतनी खतरनाक है तो उसने परतिग्या की थी कि मैं तुझे दरदर भटकने लगा दूँगी अकारण क्योंकि तेरी माँ बहुत सज्जन थी तेरा बाप विदेश गया उस बीच में उन्होंने नाना प्रकार के आरोप लेकर उसको गर से बगा कर विकारण बना दिया और तेरे ही भरोसे उसने जिल्दगी काटी उसके बाद तेरे पिताजी आए उस विचारे को उन्होंने सारा सुनाया कि ऐसी ऐसी चरित्रहीन वो बहु है महिला है इसलिए हमने है उसने आशर्य किया कि मेरी पत्नी ऐसी हो नहीं सकती कुछ दोका है नहीं कोई दोका नहीं है वो डूणने लगा कि कहीं मिले में पूछूँ मिलने भी नहीं पाए और बच्ची को सब कुछ पढ़ा दिया है एक वो थोड़ा सा मजेदार है इसलिए कह रहा हूँ तो बच्ची ने वो सुन सुन कर क्योंकि उसमें टाकत भी थी बुद्धी भी थी और उसने सीख लिया था सब उसने का ऐसा हुआ है वुडिया जिन्दी है बोले हाँ तेरी दादी जिन्दी है मैं उसको ऐसी मजा चखाऊं गी बच्ची कहती है मैं भी उसको रोड पर नहीं उतारूं तो फिर मेरा भी नाम क्या है जिसने मेरी मा को रोर कर दादी को और वो बच्ची अब एक लड़की है वो क्या करे सीधे सीधे तो जाकर मुकाबला नहीं कर दे बहुत बुद्धी से काम लिया दीरे दीरे वहाँ जाना आना शुरू कर तो गाउं अलग-अलग थे बहुत उश्यार थी दीरे दीरे उसने हैसा विश्वास जीता उस बुड़िया का वो बुड़िया बड़े परिवार की तो थी लेकिन वो एक बड़ी नेता भी थी चुनाव लड़ा करती थी और कई बार जीत करा लड़की ने देखा कि ये चुनाव का समय भी आ रहा वो जाती है दिरे दिरे माता जी माता जी मैं भी आपकी मदद करूँगी और अपना परिश्य देती नहीं है ठीक ठीक से बुड़िया के मन को जीत लेती है और मन को जीतने के बाद राज वो अपने रोस को जगाती है कि मैं इसको रोड़ पर नहीं उतारू तो मेरा भी क्या नाम है जिसने मेरी माँ को सकती है अब ऐसे करते करते वो जो है कही ने कही कुछ मीस करते है जैसे उसके फोन आए तो आगे वाले कुछका कुछ बोल देती है और फिर बुडिया ने फाम बरा चुनाओं में खड़ी रही लड़की भी गई मैं भी आपका प्रचार करूँगी और हम सब मिलके आपको लाएंगे जिता के गई और महराज जो चुनाओं में खड़े रहते उनको मालूम है नस्दिक वाले जो करें वह से दूर वालन नहीं सची राण बच्ची रात दिन संग में रहती है तो यह जगे बहुत बड़ी सभा थी विशेश प्रकार की सभा थी उसी सभा पर उसके चुनाओं का निर्णे था किसका उस महिला का उबुडिया का और बच्ची ने पहले जाकर माइक सिस्टम में आईसी विवस्था की कि पीछे से वो माइक में उसका माइक जॉइन है बच्ची का तो बुडिया कहने लग गई सभा में आके हाथ जोड़ के बैठी है वो सब एरिया के लोग उसे मानते थे बाईयों अभी मुझे आप एक बाहर चुनाओं में जीत कर ले आओ उतने में लड़की पीछे जो बोलती है मैं आपका सत्यानास करके बताऊंगी लोग चोग जाते कि क्या बोल रही है बावली इसको चुनाओं में जीता करेगी सत्यानास करेगी हमारा भाईयों मुझे आप पहले से जानते हो मैंने आपके साथ कितनी बैमानी की है लड़की बोल देती है बुड़िया आदा बोलती है मैंने आपके साथ लड़की पीछे से बलती कितनी बैमानी की है अध्यात अध्यात के बहुत अध्वूत है नीशेते ना से ये सब उच जाएगा लेकिन मेरी भक्ति कानास नहीं होता जब वह शक्ति कुणादक के शरीर में संचारित होती है मतलब जागरत होती है मुलाधार में कुंडल के आकार में बैठी रहने के कारण उसे कुंडलीनी शक्ति गयते है मुलाधार में कुंडला कार बैठने के कारण उसे कुंडलीनी शक्ति गयते है कुंडलीनी शक्ति जागे अनेक प्रकार का उसका वो होता है पीपिली का गती सर्फ गती मेंडक गती सर्फ गती खतरनाक होती है किसी सादक किसी संत को सर्फ गति का अनुबह होता है तो बहुत जादा परेशानी महसुस कर आत्मा में तो अतिश्य आनंद रहता है लेकिन ऐसा उसको लगे मेंडग की गती पीछे रीड के हड़ी में से उसकी जागरती के बाद जब शुरवात मेंडग की तरह है रुग जावे और सादक कॉनभव आता है पिपी लिक अनुद के चिटी की गती के तरह मन्द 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 उसका विकास होता है ये क्या करती है नास करती है जनम जनम के संसकारों को जला कर बसमी भूट करती है उमारे कहीं सादक मताओं को मैलाओं को विसेज करके उसमें सर्प का अनुभव होता है सर्प का अनुभव होता है इसलिए बाणी में इस संत ने कहा मार ले सरपनी जगाले थारो भवरा मार ले सरपनी जगाले थारो भवरा हरी रस पीवे जारो काई करसी जमवा हरी रस पीवे जारो काई करसी जमवा जमवा वाले यम क्या करेगा जो हरी रस पीवे उसका यम कुछ नहीं दिगा सरपनी कहे मैं तो आली रे भोली सरपनी कहे मैं तो आली रे भोली ब्रह्मा विश्यनूरी हलाउं जोली बहुत अच्छा पाईट है आपको बले अच्छा न लोगा सरपनी कहे मैं आली भोली ब्रह्मा विश्यनूरी हलाउं जोली जोली माने पालना और राजस्तानी अच्छा ब्रह्मा विश्यनूरी हलाउं जोली ब्रह्मा विस्णू की जोली हिलावे कौन वो शक्ति और इसी लिए बड़े बड़े बुद्धी मान भी गड़बरा आजाते हैं मारा विसमा हम नाम नहीं कहेंगे बहुत बड़े दास्टनिक संथ उन्होंने राधा की व्याख्या कि वो चुक गए नाम नहीं कहेंगे राधा जी की व्याख्या कि अरचुक गए और उन्होंने कहा कि जो राधा एक बार कृष्ण से बिलग होई बिच्डी बस ब्रंदावन और ब्रज छोड़ कर वो ब्रंदावन चोड़ कर कृष्ण जब मतुरा गए उसके बाद राधा नहीं मिली वो राधा इन भक्तों को क्या कृष्ण मिलाएंगी लोग राधे राधे शाम मिलादे राधे राधे शाम मिलादे यूँ कहते हैं ऐसी वेट खाट अबने सुना अबने कहा देखो इतने बड़े ज्यानी का से भूल हो गए राधा वह चीज नहीं है जो हम सिंपल तरीके से समझे नहीं वो एक उर्जा है वो एक शक्ती है उर्जा का पुंज है राधा व्रन्दावन के संत जो वेक्ष्या करते तो कहते क्रिष्ण की आत्मा है राधा बजा देवताले अद्बूत चीज है राधा अद्बूत चीज बवाने के बिना शिव नहीं सीता के बिना राम नहीं ये कोई सिंपल लोकिक समंद नहीं है बवाने के बिना शिव रहते ही नहीं है बवाने के साथ में रहते सीता के बिना राम रहते ही नहीं है सीते सीते ये क्या है इस सिम्पल आदमी नहीं करेगा ऐसा शरम लगेगी सिम्पल विक्ति को शरम लगेगी मेरी पत्मी कहीं चली जावे मन मन में रोएगा तडपेगा वो वीतर की बात है चिलावे तो नहीं पाई चार लोगों क्या चीज होगी सीता अलोगी एक शक्ति एस सीता जगत को दिखाया है कि उस शक्ति के बिना प्रकर्ति के बिना पुरुष नहीं रह सकते जबकि पुरुष नहीं प्रकर्ति का निर्मान किया लेकिन प्रकर्ति नहीं तो किसके आधारे शरीर के बिना आत्मा रह नहीं सकते शरीर नहीं तू आत्मा किसके आधार है निराकार है वो तू इसी करद राधा के बिना शाम कहाँ सोयम सेवक संतों को इधर से साइड से आगे बिटा एक ही जादा उटने की जरुद में सरपनी कहे में आली रे बोली माजा कड़े पाहा अच्छा है विशाइड साधना कर विशाइड सरपनी कहे में आली रे बोली सरपनी कहे में आली रे बोली ब्रह्मा विश्नोरी अलावू जोडी मार ले शरपना जगाले तारो भवरा मार ले शरपन जगाले तार भवरा हरी रस पीवे जारो काई करसी जमवा ओ जी ब्रह्मा विश्नोरी अलावू जोडी सरपनी कहे में आली रे बोली माजा कड़े पाहा सरपनी कहे में आली बोली ब्रह्मा विश्नोरी अलावू जोडी प्रकृती क्रिश्न कहेते की रादे तेरे बिना में रह नहीं सकता रादा तटस्त है स्थीर है प्रकृती अपने ही गुणों में बर्तती रहती है प्रकृती की सारे पुरुश कारि करता है शरीर का सारा लेकर शेत्रग्य कहा है शरीर को आत्मा को शेत्र, शेत्र, शेत्रग्य, आत्मा को शेत्र का रहा है, शरीर को, हाँ शेत्र, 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 रावे के बिना कृष्ण रह नहीं सकता लोग के विए क्या करे तो लगे कि ये कोई बात हुई एक महिला के बिना ब्रह्म नहीं रह सकता कि इसको ब्रह्म करे नई वो तो अद्भूत ची और एक पुंज है शक्ति का उसी कारण को लेकर स्रिष्टी है अगर वो कारण प्रकरती पुरुष में लीन हो जाए तो सारा ब्रह्मान क्या हो जाए लीन हो गया, समा गया, कदम हो गया इसलिए शब्द में एक लोग भाषा है संत के शब्द में लेकिन बहुत सुन्दर रहश है उसमें सरपनी कह में बागों में रहती सरपनी कह में बागों में रहती गाफिल रे वे रे जाने चुन चुन खाती ओ जी में सरपनी कह में बागों में रहती सरपनी कह में बागों में रहती बागों में रहती हूं मैं बगीचे में रहती हूं एक अंसार रुपी बगीचा मेरा सरजन सरजन है परा अपराशक्ती भगवान की विद्या अविद्या विद्या व पराशक्ती भगवान सरपनी कह में बागों में रहती इस अंसार रुपी बगीचा या ये शरीर रुपी बगीचा 2007 इसको खाती मार ले सरप जगाले तारो भवरा अरीर सपीवे जारो खाई करसी जमवा मुझे पार किये बिना मुझे से मुलाकाद किये बिना मेरी मदद लिये बिना तू अपने लक्षगी प्राप्ति नई कर से प्रकाप्ति को पार किये बिना पुरश तक पहुँचना असंभव भक्ति को मिले बिना भगवान के तक पहुँचना असंभव ये है कई लोग वो शक्ति से डरते हैं कि भई चरीर में कुंडलीनी शक्ति का विकास हो जाए और नहीं समझ में है तो कुछ का कुछ हो जाए ठीक है कुछ का कुछ होता है ये भी गलत नहीं है परन तू उसकी विवस्था है आपके आथ में हतियार है पिस्टोल है बंदूक है तलवार है अगर आप कलट यूच करोगे वही बंदूक सामने मारने के बजाए इडर सीने में मारोगे तो आपको भी वही सिक्षा मिलेगी जो दूसरों को मिलती है समझना पड़ेगा तो मारा आजम कैसे समझे बहुत अच्छा तरीका है वह शक्ति चैतन नहीं है बंदूक पिस्तोल का उधारन सो स्थूल दिया गया वह शक्ति चैतन नहीं है चैतन नहीं शक्ति है फिर हमें क्या करना पड़े है हमें शरणांगति कबूल करने है हमें शरणांगति कबूल करने है जैसे शरण कबूल करेंगे कि तू ही करवा रहा है तू ही कर रहा है तू ही मिल रहा है तू ही मिला रहा है तू ही तू कर रहा है मेरे प्रभू सब तू ही है इमानदारी से अंते करन से किसी के सामने जोर से चिल्ला के प्रार्तना नहीं करनी है नहीं रदय में समाया और चिल्ला के कर दिया तो कोई हरकत नहीं कर सकता है लेकिन रदय में भी प्रार्तना कि तू ही है कई बार सुनते ना आप सत्थंगे ईश्वर उसी जगह मौझूद है जहांसे अंतिकर्ण में मारा संकल्प पुरित होता है जहांसे संकल्प उठता है वहीं मूल में प्रमाक भरे मुझे सत्थंग में जाना है संकल्प उठा मुझे सत्थंग में जाना है किस भाव को लेकर जाना है फल निर्धारीत हो जाएगा अंतिकर्ण में फल निर्धारीत हो जाएगा सत्थंग में जाना है लेकिन महराज को चेक करना है वो कितने पहुँचे हुए है मैं भी देखूं सुन रहा हूँ बहुत दिन से जहां से संकल्प पैदा हुआ वही परमात्मा विराजमान है उस परमात्मा ने जान लिया कि सत्संग में जा रहा है लेकिन बीच में बहुत बड़ा परदा है इसलिए नहीं समझे अहम आगया वो प्रकृति ऐसी वेवस्ता करेंगी कि अच्छा बला भी बूरा दिखा देगी तुने जैसा चस्मा लगाया वैसा दिखे जाकी रही भावना जैसे प्रभु मुरत तिन देखी तेजी इस विशे में हमारी जैसी स्रद्दा है वैसा ही प्रतिफल वैसा ही रिफ्लेक्स आता है रिटन नर्मदा एक पानी है पानी है ठीक है पानी है पानी है नर्मदा शरीर की थकान मिटाने के लिए नहा रहा हूं तो बस शरीर की थकान मिट जाएगी महराज तिर्थ का पुन्ने के नहीं मिलेगा बावे तैसादेव आपकी स्रद्दाई नहीं है ओहो नर्मदा तो नर्मदा है हजारो रिशियों ने यहां असनान किया आज भी किनारे हजारों हुमारे मापुर्स विराजीत है और वो सुबह असनान करते होंगे उनके शरीर से निकला हुआ जल भी नर्मदा में बहते हुए आता होगा और वो हमारे शरीर को छूले तो हम इस दंग से भी सोचे तो पवित्र हो जागे इस तरीके से क्यों न सोच ले क्या फरक पड़ता क्यों पवित्र होगा अन्तकर्म भावे तैसा दे हो सारी स्रिष्टी प्रभू की मूर्ति है देखी तिन तैसी जाकी रही भाव ना जेशा इसलिए वो शक्ती इसलिए ध्यान के पीछे धारना लगाई गई है कि आपको धारना करनी पड़ेगी आप किस विशय का ध्यान कर रहे किस तरह ध्यान कर रहे क्या चाहिए आपको ध्यान से और बहुत सुंदर तरीका है सिंपल समझने की बात कहूं ब्यांक में इसे लोग पैसा निकालते है ब्यांक में पुना फिक्स में रख देते है नाना प्रकार की विश्ता है न मेरा पैसा ब्यांक में नहीं है नहीं तो आपको बोल दें सुनता हूं ना बक्तों की काहनी बापू पांस साल में डबल हो जाता है अभी आप 10,000 रख दो, 5 साल में 20,000 हो जाएगर, वहीं के वहीं फिक्स कर दो, और फिर 5 साल में 20 के 40 हो जाएगे, फिर 5 साल रख दो, पिर 40 के 80 हो जाएगे, उतने में तो आपके बच्चे के शादी आराम से हो जाती है, ऐसी विवस्ता है, पैसे से पैसा बढ़ रहा है, केवल उतना समय उसको त्याग करना पड़ेगा, उतना समय उससे अलग हट के रहना पड़ेगा, 15 साल, 20 साल पर पिक्षा करने पड़ेगा, जितना बढ़ाना है उतना, पैसे से ही पैसा बढ़ रहा है, कुछ नहीं करना पड़ रहा है, केवल इंतजार और त्याग, इसी त भक्ति मार्ग की विवस्ता है भक्ति से ही भक्ति बड़े परंतु किसका त्याग चाहिए ए अर्जून कर्मकर लेकिन फल की आशा मत कर्मकर पैसा बैंक में रख दे छेड़ छाड मत कर्मकर कुछ मतले उससे बढ़ता जाएगा कर्मकर फल मत मांग कर्मकर फल नहीं ए प्रभू मैं तेरा एक माला जाप करूं मैं तेरी पूजा करूं मैं तेरी साधना करूं मैं वर्त करूं फुआस करूं तपशा करूं दान करूं पुण्य करूं जो भी करूं उसके बदले में कुछ कुछ नहीं चाहिए करूं बुस तुझे राजी करने के लिए कुछ नहीं जाएओ भीकारी हूं थो भीकारी जैसा हूं वैसा मुझे नहीं चाहिए प्रतिफल नहीं, कुछ तो चाहिए na बैंक में पैसे उसने रखे कुछ तो चाहिए ना लास्ट में लास्ट में चाहिए बैंक वाला कहा है कि मैं खा गया सब तो जीव निकल गया फिर कुछ तो चाहिए जो है न इसलिए पंद्रा साल रखे कि 10 जार के 80 जार करते तो भगवान भी कहेंगे कुछ तो चाहिए तो क्या चाहिए तू जिसे तू ही चाहिए क्या चाहिए तू जिसे तू ही चाहिए और हमारे मापुरू सुश्मन से शुश्मन तर दीप में जाते विचारों की गहराई में तो कहते है कि जहां मांग समाप्त हो जाएगी वहाँ परमात्मा प्रगट हो जाएगी रदय में यूँ भी कहते है हमारे मापुरू परमात्मा की भक्ती से मुझे परमात्मा चाहिए उन्होंने तो यहाँ तो कहा कि ये भी सोदेवाजी है ये भी परदा है ये भी हमारी मांग है ये भी हमारे में द्वेत भावना है कि वो अलग है मैं अलग हूँ फिर मांगते मांगते मांग ही मिट जाएंगे कबीर ने का हेरत हेरत हे सकी गयो कबीर ही राई हेरत हेरत हे सकी गयो कबीर ही राई जैसे बूंद समूद्र की अब फुनी हेरी ने जाएंगे अब फुनी हेरी ने जाएंगे ए सकी एरत हेरत माने खोजते कोजते कुद खो गया नमक की पुतली समूंदर की गहराई खोजने गई नमक की पुतली गायब हो गई है अब फिटन आकर बतावे कौन क्या गहराई है कितना क्या है एरत एरत एसकी गयो कबीर हिराई जैसे बूंद समूंद्र की अब पुनी हेरी ने जाएंगे इस तरह भगवान से भगवान ही चाहिए भगवान की भक्ति से भगवान प्रसन न होए क्या चाहिए तो ही चाहिए मुझे जैसे मनुवाराज और माराणी शत्रुपाल जी ने मांगा था बस ए प्रभू आप जैसा सुत चाहिए आप जैसा पुत्र चाहिए लगवान मुस्कुराए मेरे जैसा तुम्ही हूँ, दो तो हैं नहीं, एक ही पीजि बनाए स्पेशल दो तो हैं नहीं, मेरे जैसा यह अनेक चाहिए ना फिर एक ही साचे के अनेक चाहिए तुम मेरे जैसे वो एक ही बना है हमें लओं का से बहुत अच्छा मांगा तुमने महराज मैं प्रसन्न हूँ मेरे जैसा में ही हूँ गुष्वामी जी ओपद में गाते न तुम कचलत राम चंद्र बाजित पैजनिया उसमें गाते तो उसमें उपमा देते हैं बहुत अच्छा विश्वामी जी महराज का लिए उपमा देते बाकी बाते तो कर लेते किलकिलात उठत धावत गिरत भूमी लट फटा दाई माई उरले उठाए दशरत के रहनिया लिवार्णन करते हैं लास्त में गोस्व में जी महराज तुलसिदास अति आनंद निरक के मुखार विंद और यां रुग गए तुलसिदास जी ने गहा कि मुझे अति आनंद हुआ मैंने जब उनका मुखार विंद देखा तुल सिदास अति आनंद निरख के मुखार विंद और कहा रगुवर की छवी समान इतना तो कह दिया अब किसके उपमा देवे रगुवर की छवी समान फिर कोजने लगे चंद्रमा कहूं? चंद्रमा में तु काला दाग है सुरज की उपमा दूँ? सुरज तो तेज है तिश्न है मेरे प्रभुस्वम में है शान्त है किसकी उपमा दूँ? तुरांत निर नहीं लिया क्योंकि स्वामी जी इतना बड़ा कवी नहीं हुआ कवी ऐसा आया है गोर्स्वामी तुल सिदास जिमाराज इतना कवी तुल सिदास अति आनंद निरक के मुखारविंद रगुवीर की छवी समान रगुवर मुख बनिया ठुमक चलत राम चंदर बाजत पैद बस मेरे राम के समान मेरे चोटे से राम लला के रूप के समान बस वो ही है ऐसा दूसरा को है रगुवीर की छवी समान रगुवर ही बनिया इस तरह तो हम बात कर रहे थे किसकी भक्ती के आश्रे के बीना भगवान तक जाना मुश्किल है उसी बक्ती का नाम राधा है उसी का नाम कुंदलीनी शक्ति है उसी का नाम पराश्क्ति मारले सरपनी जगाले थारो भवरा हरी रस पीवे जारो काई कर सी जमवा लोग भाशा में कसी राजस्तान के संत ने कहा सरपनी कहे में बागों में रहती गाफिल रेवे जाने चुन चुन खाती बगीचे में रहती हूँ जो गाफिल होते न उसको खा लेती सरपनी कहे में यम की दासी सरपनी के में तो यम की दासी एक हाथ खांडो दूजारे हाथ भाशी मार ले सरपनी जगाले आरो भावरा मार ले सरपनी जगाले तारो भावरा अरी रस पीवे जारो काई करसी जमवा मैं यम की दासी हूँ अलग-अलग एक हाथ कांडो दूजा हाथ फासी वह शक्ती की गोश्ना है गाफिल को खा जाती है कहे हो गोरक जी मचींदर राचेला कहे हो गोरक जी मचींदर राचेला मारी मारी ममता गोरक अब धूटा ओ जी मारी मारी ममता गोरक अब धूटा ममता को मार मार के गवर नाज जी कहते है कि मैं अवदूत हो गया ऐसी सरपन जगावे लेकिन महराज मैंने का ना एक अभी अभी आपने सुना कि जो जगाएंगे वो पॉइंट विक्सित होगा गलर बाद बोल दूँ तो गुस्सा आजाएगा आप सबको मुझे भी आजाएगे मुझे गलत बात बल दो तो मेरा क्रोध रूपी सुच्वान हो गया गुस्सा आगया मुझे आजाएगे तो जाएगे और अच्छी बात कह दो तो खुश हो जावे सनमान कर दो तो अलादीत हो जावे जो भी जैसे जिस विशय का चिंतन करेंगे वो जागेगा इसलिए जो नर माया माया रते नित सो नर परत माया के कूपा जो नर निस दिन नारी निहारत सो मन होये नारी सुरूपा जो मन निस दिन ब्रह्म विचारत सो मन होये ब्रह्म सुरूपा वो मन क्यों निस दिन ब्रह्म विचार करें मन ब्रह्म सुरूपा भगवान यहां कहते है संपोर्ण इंद्रियों को वस्मे करके समाहित चित हुआ मेरे प्रायन होकर ध्यान में मेठ तानी सरवानी सयम में युक्तासित मत्वर्ण तम तोड़ा तोड़ा सा अपन अध्यात के अत्मध बीतर चले जाते कुछ कथा का तो ये था भगवान स्री राम चंद्र जी और आपको लगेगा कि कुछ का कुछ विशे पर चर्चा करते ही इसलिए अम ने उसको भागवत कथा नाम नहीं देते और परायन नहीं देते सतसंग नाम देते राम कता नाम देवे तो फिर उसी हिसाब से जो है राम कता करने पड़े और भागवत कता नाम देवे तो फिर भागवत कता करने पड़े सत्संग नाम दे लेखे किदर भी गुमें पिरे कोई बंदन नहीं भगवान श्री राम जी वहां रिश्यों के उद्धार की प्रतिग्या करते हैं और पेर सारे रास्ते में आने वाले विग्न बादाओं को लेकर जो निशाचर रूप में आते हैं उनका सब खो ठीकाना लगाते लगाते एक बार सरभंग मुनिके आश्रम में पहुंशते हैं मुनि सरभंग हमारे महापुरुस्तों एक एक पॉइंट की इतनी सुंदर सुंदर वेक्या मुनि सरभंग जिनका अंकार रूपी सरभंग हो गया इतनी उची उचाई या चुई है उन्होंने इतनी उचाईया चुई है कि बड़े से बड़ा प्रलोभन उनको कुछ भी नहीं दिगा सकता आता है कथा में भगवान जब जाते नस्दीक पहुंचते कुछ दूर पर कुटिया रहती है उसमें घटना घटती है वहाँ पर और वहा घटना ऐसी घटती है दिव्य विमान में बैठा हुआ एक देवता उनकी कुटिया के सामने से उड़ कर विमान को ले जा रहा है स्री लक्षमन जी ने पूछा प्रभू ये क्या है लखन ये सरवंग मुनी का आश्रम है हम उनी के दर्शन के लिए जा रहे है वो जो अभी अभी विमान उड़ा ना विमान की तो चर्चा बाद में कहूँगा लेकिन है लक्षमन ये मनुश्य की उचाईयों का दर्शन हो रहा है कहां तक उपर ऊट सकता है मनुश्य लक्षमन वो इंद्र है वो जो अभी गया इंद्र था इंद्र देवताओं का राजा इंद्र इंद्र स्वयम अपने दिव्य विमान को लेकर मुनी सरबंग को लेने के लिए आए टोंकि उनका प्रारब्द पूरा हो गया है इस शरीर का और अब उने शरीर चोड़ कर जाना चाहिए इसलिए सन्मान से किसी देवताओं को नहीं भेजा स्वयम हिंद्र आया और प्रार्खना की इंद्रने भगवन मैं आपको लेने के लिए आया हूँ आप चलिए प्रत्वी के उपर का कारिया आपका पूरा हो गया है आपकी शरीर के अउदी पूरी होने जा रही है आप हमको सोबाग्य दे हमारे साथ चले आप सहर्त स्वागत है हमारे लोक में आपका सरबंग मुनी ने मना कर दिया मनावा ने कह दिया कि देखो अभी तो हम नहीं आएंगे हमारे यहां विशेश आथिती का पदारपन हो रहा है बजा दिया करो जराक्सु सुप्ती वाले भी जो है यह हो जाओ क्या है हो जाता है भोजन किया है अभी आपने भोजन किया है और बेठे हो तो कभी-कभी जो है भो जावे यूं और यूं टाली बज़ी तो यह भी पुन्णे काई काम है कुछ गलत काम है अच्छा है अज़री बात में आपको आनंद नहीं आ रहा होगा क्योंकि तोड़ी सी बात अब ऐसी बात करेंगे हम साधना सी भी रही इसका ना दूसरी को बात करेंगे साधना सी भी रही ना साधना संबंद की बात करें जग गए सब लोग एग माता यू बैटी है अब उस पर हम क्या रिसर्च करें वह उसको आनंद है या दुख है या टेंशन है या खुशी है कैसे क्या अंदाज लगावे मैं तो आपको मुद्राओं के विशे में अपन चर्चा करते हैं कही बार सत्संग में अलग-अलग मुद्राएं होती है जैसा विक्तिका उस समय का मूर होता है अपने आप शरीर डिजाइन बदल लेता है अपने आप टेंशन आया ना तो यूँ बेट जाए ले अपने आप होता है एकदम स्वस्त है प्रसन नहीं खुश है तो ऐसा खड़ा रहेगा चिन्ती तो हो गया कि पांच दिन कब निकलेंगे तो नीचे यूँ जमिन को दे रहेगा शरीर अपने आप पोजिशन बदल अपने आप होता है उसको मालूम नहीं वो तो सामने वाला कहता कि क्या देंशन में नहीं कुछ नहीं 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 आप ऐसे लग रहे नहीं वैसे कुछ नहीं तो ये भगवान कहां पस गए बहां तो थालिया हाथ में लेकि जो बोजल ले जाना इतना बड़ा आदमी मेरी तो ऐसे के तैसी हो गए मेरी पत्नी भी देखती है मेरा बेटा हाँ पिता जी आप तो वाह जा रहे ते थालिये लेकिन गवराना मत इस चीजगा भी तो जीवन में अनुभवाना चाहिए मनुशका स्वभाव है एक प्रकार से जीवन जीने की उसको अदत पड़ जाती है तो उसको चेंज करना मुश्किल होता है एक प्रकार की सुईदा में जीने की अदत होती है तो चेंज करना मुश्किल होता है क्योंकि वैसे वैसे उसका आहम ठोस हो जाता है आपन तो घर पर ऐसा रहते है मुझे ऐसा ही चाहिए इसलिए हमारे संत समाज में हमारे ऐसा परी राहो कवतुक पाहे संचिताच कवतुक बस लीला देख बोले प्रारब्दकी जैसी स्तिती वैसा रहे देख उन्हें कुछ कर मत कर कर तो भी कर मत करना पड़े लेकिन कुछ उसमें आशा मत करके ये चेंज हो कवतुक देखते रहे जैसा होना होगा ओम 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 इसलिए हैं ये लक्षमन ये मोनी सरभंग की महिमा है देवराज इंद्र को उन्होंने लोटा दिया और देवराज इंद्र को उन्होंने कहा कि ये देवेंद्र अभी हम नहीं आएंगे कोई विशैस अथितियों का इंतजार जीवन पर जिनका इंतजार किया है वो अभी आने वाले है आ ही रहे है इसलिए आप जाईए मैं आ जाऊंगा ए लक्षमन चलिए हम उनके दर्शन करेंगे गय है दर्शन किये रिशी का आतित्य सत्कार वे स्विकार किया जो वित्ती उचा उठा हुआ है वो सामने वाले का आतित्य सत्कार में नहीं उलचेगा सामने वाले के जीवन विचार उसका चरीत्र उसका जीवन देखेगा इसके जीवन से क्या मिलेगा हमको वो देखेगा और साधारन प्रोसीजर है कि सामने वाला कितना भी गटिया हो किसम का किच भी हो हमको मानता है न इसलिए बहुत अच्छा है बहुत अच्छा बहुत अच्छा तो कहना चाहिए लेकिन ये नहीं कि वो हमारे पर सवार हो जाव बुद्धी पर एक विक्ति एक बड़ा गुंडा था गुंडा वाने बहुत खतरनाग हम नाम नहीं बताते न इसलिए कोई चिंता नहीं रह गया क्या सीठे बन थी आजारों जग़ जाती तो बहुत खतरनाग वो मेरे नजदी कावे लेकिन मैं उसके दूर दूर रहूँ उसने बहुत दो-चार साल परियोग किया बाद में सोचाएंगी बापो तो जाने दो वाज़ी होगए क्यों? जोंगरे जी माराज कहा करते थे सत्संग में कि कभी ऐसा नहो कोई दुनिया को सुधारने का ठेका ले ले दुनिया को सुधारने का ठेका ले ले ठेका तो मुस्किल काम है तो बोले अगर दुनिया को सुधारने का ठेका ले ले तो दुनिया तो सुद्रेगी नहीं ही पुरी दुनिया थोड़ी सुद्र थी है कभी वो तो बनाय है वैसा कर्म प्रदान विश्व करी राखा नजाने किसके कितने जनम के कौन से कर्म है तो जरूरी नहीं है कोई तो इस आरे से चेंज हो जावे और किसी पर तो महराज संगत भई तो क्या भया रदय भया कठोर नव नेजा पानी चड़े तो भी भीगेन कोर कोई तो ऐसा भी है रदय कठोर है संगत भई तो क्या भया रदय भया कठोर संत दादु दयाल जी महराज करते नवने जा पानी चड़े तो भी भीगे न कोल और एक जगह तो का है सथ सुधर ही सथ संगति पाई सथ सुधर ही सथ संगति पाई पारस पारस कुधात सुहाई गगन चड़ा ही रज पवन प्रसंगा गगन चड़ा ही रज पवन प्रसंगा कीचा ही मिलत नीचा जलसंगा कीचा ही मिलत नीचा जलसंगा गगन चड़ा ही रज पवन प्रसंगा संत दोनों प्रकार की बाते करते एक जग कहा कि सट सुद्रही सत संगत पाही पारस के पर्ष से लोहा सोना हो जाता है ऐसा माप पुरुसका पर्ष हो जावे हमको तो हमारा जीवन चैंड हो जावे और दूसरी जग कहा मराथी में भी कहा और संप्या तुकारा महराज नरी या गयाने श्रमा डिका पापी आना कळे कировать एक श्क जवय इच्छेओ पापी आना कले का ही के लिए किछ भी कर डालो पापी के समझ में नहीं हो इसा भी कह न जाने कितना कठोर कितना मजबूत कवच है उसके आन्त करण के उपर क्या बरुस मलविक्षेप आवरन जो है कितना मजबूत है कितने जनम का है उसके उपर है ना बाथ अगर हलका सा है तो धक्का लगते फूट जावे बीतर की चीज सामने आ गई अलका सा गोस्वामी तुलशिदाज जी वाराज के जीवन में पत्नी के एक शब्द से बदल हो गया बस लालाईत रहता था पत्नी के लिए जाता है रात्री में आपको सबको मालू है कथा शब के मुर्दे के उपर बैटकर और सर्प को पकड़कर उपर गए है पत्नी ने पूचा कि ऐसी विशम परिस्तिती में आप कैसे पहुँचे गोले हाँ सारी सुविदाय थी देखा गया वो मुर्दा है शब है देखा गया वो सर्प है ये सारी परिस्तितिया देखने के बाद न जाने उतना ही निमित बोना बाकि था जारा पका-पका या मामला था वो स्वामिजी कोई मान चीज मान कोई हलकी चीज नहीं थी मान कथा में तो ऐसा आता है जब पैदा हुए रोय नहीं राम बोले क्यों बाबा बाबा जी राम बोले न हमारे बाबाजी रामायन के मरमग्य है अच्छी थारा रामायन के रामायन ही नाम है बाबाजी को इसलिए उनका नाम राम बोला था बच्पन का नाम राम बोला वो पैदा होने के बाद बैसे उनकी माम मर गई ऐसा दिखाया है उनके मूख में दाथ थे और वो रोए नहीं राम राम बोले बच्चे को तो रोना चाहिए बच्चे की मुँँ में दाथ कैसे इस तरह राम बोला मांते के वली इशारा का फिर पत्निने का हाड मास की देह मम ता में इतनी प्रीत यासु आधी राम मैं तो हवस्स मिटे भव भी इस से आधी राम से कर ले मेरे लिए मुर्दे पर स्वार हो क्या गया पता नहीं चला काल को पकड़ कर मेरे तक पहुचा इतना इस से आधा राम से कर ले बच्च तो ही मेरी दर्म की माता तुने क्यान बतायो चला अब राम से प्रीत प्रीत तो मामुली अवरण है धक्का लगने से फूट गया सामने वस्तु आ गई कणा अवरण है फूटे ही नहीं कही ऐसे युवारा नवने जा पानी चड़े एक बार सत्संग नहीं अजार बार सत्संग कर दो इसका मतलब यह नहीं कि देखने में आता है तो बापो जी वो तो बारा साल से सत्संग कर रहा है वैसे वैसे को ने अर्जित जरूर होता है आँ लेकिन इतना कटोर कवच होगा जितना कटोर उतने हतोड़े मारने पड़ेगे न इसलिए है लक्षमन सरभंग मुनी कि दर्शन करते है उनका आतित्य स्विकार करते है वहाँ चर्चा होती है जो चोपाई आपने ली है उना एक बर भठ करते है चितवत पंथ रहे ओ दिन आते अब प्रभुदे की जुडानी चाते अब प्रभुदे की जुडानी चाते नात सकल सा धन में ही ना की निक्रपा जानी जन दीना की निक्रपा जानी जन जीना सो कचु देवन मोही निहारा मुनी सरभंग कहते हैं मेरे प्रभु तब से मैं दिन रात तुमारी रहा देखता रहा हूँ दिन रात तुमारी रहा देखता रहा हूँ अब प्रभु को देखकर मेरी चाती सीतल होगा अब प्रभु देखी जुडानी चाते अब आपको देखकर मेरी चाती सीतल होगा इसलिए इंतजार कहा है गीता में भगवान कहते न उक्ताय हुए चित्त से मेरे द्यान में बैठे नित्य प्रती उत्साहीत होकर कि आज नया आज नया ऐसा कहा है न उक्ताय हुए चित्त से अगर कोई बात कही जाती है अगर आपको कहा जाएगा कि नर्वदा में जरा संबाल कर जाना भाई अरे जरा संबाल कर जाना इसका मतलब रिटन इसका अर्थ हैसा होगा कि वहाँ कोई खत्रा है इसलिए तो बार-बार बोला जा रहा है संबाल कर जाना संबाल कर जाना संबाल कर जाना कुछ खत्रा है भगवान जब कहते है न उकताई वे चित्त से मेरे पराइन होकर मेरे ध्यान देखे इसका सीधा उल्टा अर्थ होता है कि उकता जाते है व्यक्ति कभसे भक्ति कर रहा हूँ कभसे द्यान कर रहा हूँ कभसे माला थेर रहा हूँ कुछ होगा ही नहीं जब भगवान कहते कि उफ्ताना नहीं माने सिंपल भाशा में कंटाला नहीं कर दा मराठी भाशा है अर अपने इसमें क्या कहता पड़े blessings निमाडी में? हा? कंटालो? नहीं क्या? बरत भाई बोलें हा? हमारे भाहिराम भाईशुद्ध बोलते आलसाई मत कर जो हा? हा? आलसाई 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 मत कर जो हा? बेलकुन नालसाई आलसाई मत कर जो क्या आपका इसी जोडू में भी क्या करो लेकिन आप समझ लेते हैं आदियादी बात भी करें ना उकता है वे चित्त से इसका सीधा अरत है कि उकता जाता है आदमी कबसे नाम ले रहा हूं कहीं कहीं तो विचारे रिटर्न घर आ जाते कहीं कहीं तो लोटकर घर आ जाते रास्ते में से कैसे घर आ जाते बहुत तीरत वर्थ किया बहद घुमा सादू संतों में भी गया बहद देखा किछ नहीं मिला अब अब पावबर पी लेता हूं अब जो है सो जाता हूं अरे महाराज पावबर पीकर सो रहा है ठीक है भले आदमी लेकिन कपड़ा तो चेंज कर दे मेरे बाप हमारी भी होती है न वहां पर किली उसको कपड़ा चेंज करने गई टाइम नहीं मिला कईयों को वैसे के वैसे नहीं शुरू हो गए ऐसे भी नहीं वहारे वहां कारे चौटबा तपड़े चेंज करने का ही मोगा वो तो कर दे सबको नीचे देखना पड़ता है जाब देखा कोच नहीं है अची बात नहीं अब आप कर चेंज का वज़ा ओपर से भी हमसे कमफंद करते इसलिए मैं कह रहा हूँ कि कहीं तो रिटन आ जाते बीच में से ही वह जहां तक गए उसका फल बना है मिले इसमें बिलकुल कई संसय नहीं क्या करे वीचारे बरसों से चलता है और इधर पिर हमारे महापुरिशों न इशारा किया राम नाम रटते रहो धरे रहो मन दी राम नाम रटते रहो धरे रहो मन दी कार जवही सुधार क्रपा सिंदुर रग्मी और एक बात करें राम नाम रटते रहो जब लग घर्ट में रहो लास्त बैस्त पहुंचा दिया मियाद भी बता दिया कोई अगर कहे कि राम नाम रटू गुरुदेव पर कब तक बल दिया कि जब तक है तू इसमें मौज़ सब तक आकरी तक आकरी सास तक और क्या बता दिया राम नाम रटता रहे जब लगी घर्ट में प्रान कब उन दीन दयाल के बनक परेगी कान कब उतो दीन दयाल के बनक परेगी कान महराज जब घट में प्रान था तब तक नाम लिया और प्रान के साथ ही नाम के साथ प्रान गायब हो गया उड़ गया अब भरग पड़ी भी तो मेरा क्या फायदा एक बड़ा अच्छा आप यह द्यान में रखना जरा जाओं भी प्रान ही नरहातन में तब आकर दर्स दिखाया तो क्या कि और इंच्छा की नरहातन च्च्छा आप मेंलकर गया है बात श्यांदेश्टि बहुत अच्छा मेरे प्यारे का नाम स्रिक्रिश्ण आप मेरे प्यारे का नाम śrī krishna वान्सिवारे काना śrī krishna बोलो śrī krishna śrī krishna बोलो śrī krishna śrī krishna वाले काना śrī krishna बहुत अच्छा śrī krishna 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 एक तेरी सावरी सूरत पैरश होई गया है प्यार मुझे एक तेरी सावरी सूरत पैर बस होई गया है प्यार मुझे खाई है जमाने की ठोकर अब ही मिला दिलदार मुझे मेरे मेरे इस मुझे जीवन की मेरे इस मुझे जीवन की अब अब तक न मिली है बहार मुझे अब तक न मिली है बहार मुझे मेरे नंद के दुलारे देर नकर ये सुदा के प्यारे अब देर नकर घट से दिखला दे या ये पिदार मुझे बोलो स्री कृष्यना स्री कृष्यना बोलो स्री कृष्यना स्री कृष्यना मेरे प्यारे का नाम स्री कृष्यना नंद कुलारे का नाम स्री कृष्यना बोलो स्री कृष्यना स्री कृष्यना स्री कृष्यना स्री कृष्यना बोलो स्री प्रिष्णा स्री प्रिष्णा देखा ना ऐसा कोई दूसरा कबूल सूरत जैसा कबूल सूरत नंद का सलोना है जैसा कबूल सूरत नंद का सलोना है अज बे नूर वाला ऐसा महबूब कभी हुआ ना होना है जैसा महबूब कभी हुआ ना होना है स्री प्रिष्णा स्री प्रिष्णा बोलो स्री प्रिष्णा स्री प्रिष्णा मेरे प्यारे का नाम स्री प्रिष्णा नंद दुलारे का नाम स्री प्रिष्णा बोलो स्री प्रिष्णा देखाना इस सक पबूल सूरद जैसा नंद का सलोना है ऐसा महभूब कभी हुआ ना होना बहुत अच्छा हाँ इकड़े पाफ सतियों से तेला हो दिवाना ये जनम जनम का पेरा है एक तेरी सावरी सूरत ने दिल दिवाना गेरा है एक तेरी सावरी सूरत ने दिल दिवाना गेरा है नंदलाल तेरे दीदार बिना इस दिल में हुआ अंदेरा है एक बारत तु कह दे मुझे को तु मेरा है तु मेरा है बोलो स्री कृष्णा स्री कृष्णा बोलो स्री कृष्णा मेरे प्यार काना स्री कृष्णा मुलि वादी काना तूट गए दुनिया के रिष्टे अब एक तुम से नाता है तूट गए दिन्या के रिष्टे अब एक ही तुझ से नाता है तू है मेरा और मैं हून तेरा अब कोई नहीं को बाता है अब कोई नहीं मुझे को बाता है जब से देखा प्यारे तुझे को तब से लगता कुछ खोया खोया बेचे नहीं नहीं आता आई नींद में नहीं सोया अब दर्द तुम्हारा लगाया हुआ तेरी याद में रो रोके मुझे को खोया ए प्यारे ए प्रिश्ना तुना रुला दुनिया के लिए मैं बहुत लोया दुनिया के लिए ए प्यारे अब तुना रुला दुनिया के लिए बहुत लोया श्री कृष्ना बोलो श्री कृष्ना तेरे प्यारे का नाम श्री कृष्ना बन सिवाले का नाम श्री कृष्ना बोलो श्री कृष्ना श्री कृष्ना श्री कृष्ना ये प्रेम का रोग लगा केसा दिल तडप तडप कर रोता है तो में दिन कुछ याद नहीं मन जगता है ना सोता है तेरे रूप के सागर में फसकर इसे कदर खा रहा दोता है जब तडप उठे जब दर्द जगे जब पस्ट उठे तेरे मिलने का ना धी रजमन में होता है बोलो श्री क्रिष्णा, श्री क्रिष्णा, श्री क्रिष्णा, श्री क्रिष्णा तेरे फ्यारी का ना श्री क्रिष्णा बंसी वाली का ना श्री क्रिष्णा नंजी के लाला का ना श्री क्रिष्णा ऐसा खुपसुरत रूप, ऐसी सुन्दरता, ऐसा सुंदरिय, ऐसा माधोरिय, ऐसी कौमलता अधवूत, समुचे ब्रह्मांड में एक बार स्री कृष्ण रूप आया इसलिए भगवान के बारे में कहा हूँ, स्तुति में आया है रामयन में, नेजी इच्छा निर्मित तनू माया गुन गोपार जो अपनी इच्छा से अपने तन का निर्मान करे फिर क्या कसर थोड़ी होगी उसमें ने जिए इच्छा निर्मे तन हूँ हम अपने इच्छा से शरीर नहीं लिये हम को तो किसी ने बनाया वेजा इसलिए हमारा इलाज नहीं है कितने परिशान हो रहे बिचारे लोग चेहरे में गोरा पर नहीं है तो पत्थर गिसके लगाते है मैं कब बोलते हैं उसको पत्थर है कितना दे हम गरीब लोगों को माताओं उसको मालूम नहीं है सीटियों में माताओं उलाली लगाती है बोले ओटो पर हमारे मापुर्प बहुत पूस की चर्चा है है किसी बंदर का कून है क्या क्या है हमारे बगतों में इसलिए हम बात करते हैं зачем it is मरे वे बंदर के और बंता है यह आप सो незale कि हमने अपने इच्छा से शरीष नहीं लिया इसलिए हमारा कोई हिलाज नहीं है अब क्या करो बाल सपे दो रहे व लगा रहे काला कलर क्या हूँ इलाज नहीं हम तो नहीं चाहते कि हो इसले लेकिन जिन जिस प्रभू ने अपने इच्छा से रूप लिया वो कितना सुन्दर होगा निजी इच्छा निर्मित तनू माया गुन गोपार है सबसे परे वो क्रिष्ण क्यूं लिया भगवान का हरे एक कारिय कारण को लेकर होता है अकारण नहीं होता है एक मनुष्य सिसत्ता है जो अकारण भी कुछ कर देता है क्यूं वही या क्यूं जो बाते कर रहे हो वले अभी टाइम पास कर रहे प्रमात्मा एक ऐसी सत्ता है कोई भी प्रमात्मा तो क्या वो तो अलग चीज़ है एक महापुरुस जिन्होंने इस जीवन किये के रहश्य को कुछ मात्रा में भी समझा है वो भी अपना समय वेश्टेज नहीं जाने देख तो प्रभु की तो बात यह अलग है भगवान ने ऐसा सुन्दर रूप क्यों लिया क्यों लिया ऐसा हाँ वो सिर्पर उसके ऐसा माता के जिए चानता रहे ए माता चानता रहे नहीं तो फिर बार उटा कर रख दे चिर्पर चानता हो जा इसको भावा अवेश्ट बोलता है आपको लगेगा कि अदिश बजाओ भावा अवेश्ट अतिशेष रद्डा में भरकर विक्ति एक आग रहोकर कटा सुने भगवान के आरती में खड़े हो गए तीरत में तो ये अश्ट प्रकार के भाव होते है अलग है शरीर में रोमान चा जाना कई बार बोलता हूँ मैं बकासियाना अपने आप अस्रूपात होना शरीर मुर्चित हो जाना जैसे चैतन्य महाप्रभू मुर्चित हो जाते है चान्द बैट चान्द बैट उसको बाहर ले जाओ दो मैलाए उट बस आ चान्द हावा उवेशatin बěटा तो हो जाए की शान्द बैट जा जा बैट जा यपिछे बिठा या पिचे बिठा जों बैट जा बैट जा हा शान्द बहावा आवेशन बद बड़ी बात है जबको बहाव है विषियो के गहराई में जाओ आप चिन्तन करो तब कई आखों में आशो आवे नहीं तो आवे नहीं कोई मर जावे तो आशो नहीं आते आख में जब गहराई में जाते दूप में उसके गुन हुए उसका सोभा जाना पड़े अंदर कैसा बोलता था कैसा अच्छा था बहुत भला था एक बार मिला खातिरदारी कि यूँ गहराई में जावे तो थोड़ा फरा जावे आशो पुर्ण्यात्माएं होते हैं इसे लोग ओम ओम हां तुम्हें खेरा था क्या बोल गाए निजी इच्छा निर्मित तनू भगवान इतनी सुन्दर था इतना सुन्दर ये क्यों लिया भगवान को किसको लुबा ना नवावी चित चोरकम ऐसा उपकार किया संसार के प्राणियों के उपर मानव प्राणियों के उपर ऐसा उपकार किया इतना सुन्दर शरीर ले करके कि मुझ से सुन्दर कोई हो ही नई और सब का आकर्षन मेरी ओरोज हो उनका कल्यान हो जो इसले लिया निजी इच्छा निर्मित तनू माया गुन गौपा स्री कृष्णा, स्री कृष्णा, मेरे प्यारे खाना เห्यों नंडदुलारे खाना सुख गया आँखों का पानी सुख गया आँखों का पानी तेरी याद में रोते रोते भूलू नहीं तेरी याद कभी सपने में भूलू नहीं तूटे नहीं तेरी प्रेम की माला ये माला पोटे पोटे तूटे नहीं तेरी प्रेम की माला ये माला पोटे पोटे ये नंद का छोड़ा तुझे मिल न सका आँए जीवन खोटे पोटे ये नंद के छोड़ा तुझे मिल न सका आँए जीवन खोटे जीवन चला नहीं मिल सकाते जब जीवन को गया और मिले नहीं तो क्या हुआ यहां तो आपने का है अभी सुना आपने जब तक गट में प्राण कभू तो सुनेगा जब प्राण ही निकल गए अब सुनेगा भी तो क्या पाए और इसी पॉइंट को ले करें पदा आए नहीं बताऊंगा समाधान उसका ये नंद के छोरा तुझे मिलन सका इस जीवन खोते खोते में रूप तेरे पर आसिक हूँ में रूप तेरे पर आसिक हूँ ये दिल तो हुआ तेरा दीवाना तो करखाई दुनिया में बहुत तो द्वार देना मुझे ठुकराना तो करखाई है दुनिया में बहुत पर द्वार से तेरे ना ठुकराना हर तरह तुमारा हुआ मैं तो अब तो हर तरह तुमारा हो गया पिरे क्यों तुझे मैं अन्जाना मुझे दर्स दिखा दे ननलाला क्या बाद नहीं द्वार तेरे कर मर जाना बोलो स्री कृष्णा, स्री कृष्णा, बोलो स्री कृष्णा, मेरे प्यारे का ना, स्री कृष्णा, बोलो स्री कृष्णा, स्री कृष्णा, मुख सूख गया जब रोते हुए यह बहुत सुदर बात है, कैसी प्रार्थना की है, मुख सूख गया जब रोते हुए मुख सूख गया जब रोते हुए, तब अमरित ही बरसाया तो क्या भव सागर में जब दूब रहा, तब नाव किनारे लगाया तो क्या भव सागर में जब दूब चुका, तब नाव किनारे लगाया तो क्या द्रगी लोचन बंद हमारे हुए, तब आकर दरस दिखाया तो क्या क्या बात हुए, जब जीव नहीं न रहा जग में तब आकर दरस दिखाया तो क्या कितनी सुन्दर बात है, जब जीव नहीं न रहा तन में, तब आकर दरस दिखाया तो क्या भव सागर में डूब चुका, फिर नाव किनारे लगाया तो क्या उलाने दिये भगवान को उलाने, उलाने बोलते, प्यार बरे उलाने बहो स्री क्रिश्णा, स्री क्रिश्णा, मेरे प्यारे काना स्री क्रिश्णा, नंद दुलारे का ना, स्री क्रिश्णा, स्री क्रिश्णा, स्री क्रिश्णा, बोलो स्री क्रिश्णा, मत देख वियोगी की दीन दशा मत देख वियोगी की दीन दशा इस को न देख घबराएगा तु जा बात कहीं ए प्यारे अब मेरी दीन दशा मत देख तु भी घबराएगा मीरा को वीश का प्याला वेजा उस समय ऐसा आया है त्राग से उठे रादाजी ने कहा कि प्रभू कहा जा रहे है जो मीरा के पास क्यों? जैसे मीरा ने चरणामरत समझ के लगाया और उसको शाम पीते हुए दिखाया है कौन पिया? शाम पिया मत देख विलो गीती नदशा इसे को न देख घबराएगा तू जलती भव अगनी रसल में लपतों में लगाकर जाएगा तू लपतों में लगाकर जाएगा तू निकलेगी निरंतर आहे मेरी सुन्दर उलाने है भाई मेरी आहे निकलेगी बगवान को कह रहा है निकलेगी निरंतर आहे मेरी मुर ली द्वनिते है सुनाएगा त्या कल पाएगा प्यारे तू भी नहीं यदि यू मुझे को कल पाएगा तू मुझे तरपाया तो तू भी तरपेगा बोलो स्री कृष्णा स्री कृष्णा बोलो स्री कृष्णा स्री कृष्णा मेरे प्यारे काना स्री कृष्णा नंद दुलारे काना स्री कृष्णा बंसिवारे काना स्री क्रिष्णा बोलो स्री क्रिष्णा हरे क्रिष्णा ही क्रिष्णा के किरतन में मन ता रहेगा गन भोर या सुन लो सुन लो जमुना तटपे मुर ली द्वन का यह शोरवां करो रादे रादे पुकार रहे करो रादे रादे पुकार रहे खीच ता मन का वह जोरवां बोलो स्री क्रिष्णा स्री क्रिष्णा दिल लूतने वाले जादूगर तुझे आना योगा कभी ना कभी तुझे आना योगा कभी ना कभी सुन्दर का न मुरनिया की बर जाना योगा कभी ना कभी बोलो स्री क्रिष्णा अंद द्वारे का ना श्री ख्रिष्णा मुरली वाले का ना श्री ख्रिष्णा भग्तों के प्यारे का ना श्री ख्रिष्णा तेरे प्यारे का ना श्री ख्रिष्णा बोलो श्री ख्रिष्णा बोलो श्री ख्रिष्णा श्री ख्रिष्णा Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare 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 Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare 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 हम बात कर रहे थे समय हो गया है वनाव उस विशे पर लोटेंगे उसके बात अरीकीर्टन करके उसका विसरजन करेंगे और आपने द्यान में रखा कहां क्या बात क्या बात थी बूल गया जब लगी गट में प्राण जब लग गट में था इतला लंबा समय दिया तो वहाँ शंका ये होती है गट में प्राण जब तक है तब तक नाम लिया जाए और प्राण के साथ चला गया तो इच्छा तो पूरी हो इनाई अगर मिलने की भावना से नाम के साथ चला गया है तो जन्म से ही वो शुरू होगा जैसे हमारे ग्यानेश्वर महराज को का उपजताज न्यानी दुर्वजी की कता में पूर्व जन्म का फ्रसंग आता है सौटकट में कहूँ आश्री लगता है ना छे मैने के बालक को कैसे भगवान का शाक्षर पांस साल के बालक को चे मैने में कैसा क्या इतना सब कुश हो गया ऐसे कौन सी बात की अगले जन्म के माता को जो है ना लाया मत करो बनकार भावा अवेश जो है लेकिन उतमे होस होना चाहिए जो होस में होस नहीं होना और एक को समझना चाहिए कि हम सत्संग में बैठे एक वेक्ति के डिस्टप से और सभी को डिस्टप होता है चाहदा ही ऐसा होता है तो कुटिया में बैठके सुन लिया करो पीछे माइक में उसता है हाँ इसलिए क्या बोल रहा था दुर्वजी की बात थी उर्वजन्म में उन्होंने जीवन भर तपश्या की और जीवन भर तपश्या करने के बाद एक बार ऐसा द्रश्य उनके सामने आया कता आती है एक राजा अपनी दर्म पत्नी रानी को साथ मिलिये दो चोटे चोटे राजकुमार एक रत लेकर रतवान को लेकर वो जंगल में गूमने के लिए प्रमन के लिए आये थी इतना सुंदर परिवार देखकर सुना है कि उनके मन में इच्छा जगी और द्यान देना जिसका मन जितना द्रड़ संकलप होगा उसके मन को बहुत संबालना पड़ेगा जितना व्यक्ति सच्चा, निष्टावान, नितिवान, चरित्रवान जितना होगा उतना पावरफुल होगा, द्रड़ संकलप होगा और वो द्रड़ संकलप वाला व्यक्ति अगर उल्टा भी संकलप करे तो भी बहुत कुछ उल्टा हो जाएगा इसके लिए यहां तक कहा है मापुर्थों को कि कभी भी उद्विग्न नहोग जब तक हो सके हो उद्विग्न नहोग नहीं तो जो संकल्प करेगा वो हो जाएगा गरस्तम हैं हो सन्यासि हो कोई हो जो जितना सत्य के पक्षम है जितना द्रड संकल्प अच्छा करेगा तो वो संकल्प साकारोगा बुरा कर लेगा कभी वो संकल्प साकरोगे इसलिए उनोंने वो देखा और मन में संकल्प उठा दुर्वजी जब अगले जनम में रिशी थे कितना सुन्दर परिवार है साथ में रानी है चोटे-चोटे दो राजकुमार है रत है, रत्वान है साथ में ऐसा सुक तो हमें पता ही नहीं कि हमारा भी ऐसा परिवार होता है सुना है कि बस वो संकल्प नियती में फिक्स हो गए आजा था वासा सुर्ता जा निवासा वासने चा पोटी जनम ग्या वाला परचिंतन में प्रान निकलने के कारण पुना जनम लेना पड़ा एक राजपरिवार में लेकिन संसकार द्रड तो वो थे कौन से कि मैं तुझे एक बार पाके रहूँगा मैं तुझे एक बार प्राप्त करके रहूँगा वो संसकार थे अब यहां पैदा हुए तब से वो तो प्रबल जो संसकार होंगे उदर खीशते है आदमे को प्रबल संसकार चोटे-मोटे संसकार भी उदर जटके मारते हैं चोटे-मोटे संसकार भी जटका देते हैं लेकिन प्रबल बाला कीशता है प्रबल संस्कार तो वो थे बस पैदा हो थे उनका तो जीवनी अलग था बस एक माता के निमित बहाने से सुरुची के निमित चोड़ना पड़ा और गए और छे मैने में इश्वर प्राप्ति हो उसके बाद दुर्वजी को भगवान ने आद प्रबल इच्छाती मुझे पाने की मैं तो मिल गया लेकिन छोटी सी इच्छाती उसके लिए तो भी आप करके देखें सचिदा आनन्द भगवान ताहिसी संखाना हो कि हमारे घट में प्राण हो जब तक नाम ले और प्राण भी चले गया रुराम भी चला गया साथ में फिर तो इच्छा पूरी हुई नहीं होगी दूसरे दिन होगी क्या फ़रत आज़ा लेकिन भग्त की का नास नहीं होता नेच उच घर जन्म ले रहे संत के संत भग्त बीज फल्टे नहीं जुग बिर जायानन इसी तरह इसको ध्यान मिलेती हुए और पुना शाम में छे से साथ मुझे के थोड़ा सा ध्यान का त्रिकास संद्य करना पड़ता है न इसी बीर में तीनों काल भग्वान के चित्व अभी थोड़ा सा नाम संकिर्थन करेंगे उसके बाद इसको विश्व विराम देंगे और अगे के कुछ कारें चितवत पंत रहे ओ दिन राती अब प्रभू देखी जुडानी चाती मुनी सरबंग कहते प्रभू आपके दर्शन करके अब मैं शान धन्य हो गया क्यों न जाने कब से चल रहा है कितने जनम हुए उनका वो जाने इस जनम में पूरी आयू हो गई थी मुनी शरबंग व्रद्ध हो गई सो कच्छु देवन मोही नहोरा मैंने किसी का ध्यान नहीं किया आपके अलावा इसको एक निष्टता कही है इष्ट भाव द्रडव भाव मैंने किसी का ध्यान नहीं किया मेरा चित किसी की और नहीं गया पुना इस विश्यों पर कल चर्चा करेंगे और तब तब हरिनाम संकिर्तन बहुत सावधान और आनंद में भरकत सब लोग करें मा नर्मदा के पावन तटपत मुरू बहुत अचर पुनाओ करें máxim अगयक है मुरू अथच को ऊचना है जाय हो अमारो धने राधा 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 एक बार भाव में भरकर कौन कितनी स्रद्डा और भाव से बोल रहा है बीतर बैठा वह अंत्रयामी नोट कर रहा है देख रहा है यह आग निकाल कर देख रहा है ऐसी दार ना करो वीतर बैठा मेरा गोपाल आग निकाल कर देख रहा है तुकुर तुकुर देख रहा है चोटा सा गोपाल वीतर देख रहा है देख रहा है कौन कितने भाव से अजाद है आपको क्या डर है अरे भाई लोगों को डिस्को डैंस समें नाचने की शरब नहीं लग़ा तो हमको भगवान के किर्टन में नाचने से क्या आपकितर किंता तुझा ने रा ना ल्याम देना जूट मूट नाचने वाले नहीं नाचना नहीं दुपाखंड हो जाएगा जूटे जूट नाचने वाले नहीं हम जूटा नाज भी समझ लेते हैं क्या मेरामे विडिो में आने के लिए यू करा करता है हम समझले जाक इन दो फिर बैठे-बैठे भिनाज सकते हैं अमारो धन राधा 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 जय हो जय हो प्रभू तेरी जय हो अरीवो अमारो धन राधा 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 अमारो धन राधा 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 यमना तट पे रेवा तट पे राधे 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 गोविंद राधे भूपाल राधे शक्ती जगादे राधे राधे बक्ती जगादे कुपाल राधे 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 अमारो धन राधा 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 साम खुमारी नान का चड़ी रहे दिने अमार उधन रादा अमार उधन रादा रादे रादे तो वरदन में नंदगाओं में परसाने में शक्त जगा दे भक्त जगा दे प्यार जगा दे प्यार जगा दे बेश मिटा दे प्यार जगा दे रादे राम मिला दे काम मिला दे रादे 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 रन्दा वन का तृष्ण कनईया सब की आखो कातारा बन ही मन क्यू जले रादिका माहर तो है सब का प्यारा रन्दावन का प्रिष्ण सनया सब पिया को पातारा पजईमन की उजले रादिवा वहर तो है सब का प्यारा कंतावन का प्रिष्ण सनया सब की आखो पातारा यमुना कट परन्दक लाला जब जब रच रच रचा एरो यमुना कट परन्दक लाला जब जब लूग तंग मन दोजे का नाएशिंग बंची मधु पजाएवेश सब बुद भूली खड़ी गौपिया जाए पैसा जादू दाराद प्रम्णावन का कृष्नकन सब की आखो का ताराद प्रम्णावन का कृष्नकन या सब की आखो का ताराद मन ही मन की उजाले मन को है सब का प्याराद प्रम्णावन का कृष्नकन या सब की आखो का ताराद सावन का सीष्ट करिया, सब की आखों का साला रंग सलोना हरे साजे से चाई होगत सावन की रंग सलोना हरी सावन की हेरी मैं को भई दिवानी मन मौन मन बावन की हेरी मैं को भई सावन की तेरे कारण देख सामये चोड दिवा मैं देज़ सारा रंग सावन का विष्ण कनया सब की आखों का तारा मन यह मन क्यों जोले रादिका भई तो है सब का प्यारा दुनावन का देखन कनया सब की आपो कातारा हरी बोल उपर हाथ करके अरि तब लोग नहीं खड़े रहे ना अरी कम में लोग बेग जाओ हरी बोल उपर हरी बोल हरी बोल लारिबू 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 जै जै स्री रादे अभी जो है सस्थन का विसरजन हो गया आरती इसलिए नहीं करेंगे शाम को एक गंटा ज्यान करना है छे से साथ बजे के बीच ठीक है जितने सिविरार्थी है और जितने प्रेमी है सब पूरा लाव लेना चाहिए ऐसा नहीं कि अब तो सत्संग हो गया शाम में गंटा है जाए न जाए कदा फिने तरिकाल संद्या का नियम है मैंने कहा ना अनुस्ठान है तरिकाल संद्या सिविर में होनी चाहिए हर बार सिविर में अपने सिविर में तरिकाल संद्या होती ही है इसलिए शाम में बिलकुल जो है छे बजे एक गंटे संद्या के लिए होना चाहिए इसलिए अभी आरती नहीं करेंगे उससी समय करेंगे और कोना क्या है एक मैने से मोन है दो माता है पिर हम क्या करें अच्छा किया हम भी मोन रहे जाए मोन रहे जाओं पात साल पहले मोन था तो हम लोग गए हमारे चवान साब उनको बताए न हॉल में सिबीर करते दे उपर सव लोग आते थे बट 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 रक्षगरी जे साथ आठ साल पहले उपर सिबीर सव लोग और वो मोनी सिबीर होता था क्योकर मेरा मोन था यो लिक-ènककर काम चले ऐसे प्रेमी हमारे लिक-लिक कर भी काम चले पिर भी सिबीर में आवे और अवे यह अज तो याँ मावे नहीं इतनी बीड़। प्रति बंद होता है ना इतना बज़े तो डर के मारे आधेल तो आती नीचाथ अजिए डर गया हम जो म्र गया हम क्या खरेऊ डरने जैसा कुछ है क्या बोलो और अंगाबाद शमीति भी बोलेगी क्यावन और अईम्हाराज मद्धेप्रदेश कम उने और कुछ डरने जैसा है भाई राम भाई सिबीर में डरने जैसा है कुछ कि बापरे बहुत अच कठीन वाच छे और मरीज जावांगा ऐसा कुछ बेलकुल नहीं ऐसा है आकारण लोग डरते वह तो सिबीर होता है ज्यावन होता है और बैठना पड़ता है अईसा बैठना पड़ता है और लाइन लगा के रहो हम कैसे क्या करेंगे हम तो मरी जाएंगे अपने बापुजी कहा करते थे कि बजन करते करते मर जावे तो फिर क्या गाटा है तो तो माला करते उसमें बोलते भक्ति करता छुटे मारो प्राण, प्रभु एवु मांगू रहे, ऐजे बोलते हैं, इसलिए बिल्कुल चिंता ने, मरना वरना तो मामूली पात है, उसमें कोई दम वाली बात नहीं है, अब भी मर जाओं इस सिक्षन तो कोई चिंता नहीं, बहुत खुशी है, बोलो सम्मिल मर जाओं, नहीं मरूं, अभी मजूरी करवाओंगे, ठीक है, करें करें, नारा, नारा, सचिधानन दोग्वार, ओम, शान्ति, शान्ति, ठीक है, और समय बिले तो थोड़ा रस्ता सुधार थे, और मट्टी बट्टी उटर डाबते, बहुत जो है, बड़ेची बात है, जा करता हूं, जैसे कृष्ण, तो आपका इतना स्ने है न, वो स्ने के कारण में यह सब खट पट कर दो, यह तो बहुत आल सी हो, टेंशन आता है, काय का सी भीर भीर है, चुपचा भजन करेंगे, जाओ दर, कई बार कहता हूं, और अभी भी कह रहा हूं, बिल्कुल सच कह रह टेंशन आता है, काम करकर के, मैं कम काम करता हूं, पर गुमता तो हूं कि न, इच्छा लेकर